SBI zero balance saving account, यानी कि आप अपना saving account State Bank of India में घर बैठे Video KYC के थ्रू पूरी तरह से कैसे खोल सकते हैं। वो भी वैसा अकाउंट जिसमें कि अगर आप जीरो रुपये रखते हैं तब भी आपको किसी भी तरह का चार्ज देने की ज़रूरत ना हो। किन किन डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत होगी, कितने परसेंट का इंटरेस्ट मिलेगा, कौन कौन से चार्जेस देने होंगे और अप्लाई करने के तुरंत बाद account number, IFSC code, branch code, mobile और इंटरनेट बैंकिंग कैसे मिलती है, ATM card, चेकबुक, पासबुक और क्रेडिट कार्ड, ये तीनों चीज़ें आप कैसे अप्लाई कीजिएगा और कैसे आपको ये तुरंत मिलेगा। इस अकाउंट को आप फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम या फिर किसी भी यूपीआई एप्लीकेशन में कब से और कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत सारे लोग जब अकाउंट खोलते हैं तो उन्हें यहाँ पे एड्रेस या नेम में एरर आता है। कुछ लोग एरर की वजह से या किसी और रीजन से अप्लाई करते समय बीच में प्रोसेस छोड़ देते हैं। तो वैसे लोग भी अपना अकाउंट दोबारा कैसे खोल सकते हैं, आइए जानते हैं। सबसे पहले आपको अपने डिवाइस के ऐप स्टोर में जाना है और योनो एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेना है। अगर आपको नहीं मिल रहा है तो इस ऐप का डायरेक्ट लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। एप्लीकेशन ओपन करते ही आपसे पूछा जाएगा आप एसबीआई के एग्जिस्टिंग कस्टमर हैं या न्यू कस्टमर हैं। आपको न्यू टू एसबीआई सेलेक्ट करना है, फिर ओपन सेविंग अकाउंट सेलेक्ट करना है। आप अगर ब्रांच विजिट करके अकाउंट खोलना चाहते हैं तो वहां पे विदाउट ब्रांच विजिट सेलेक्ट करना है, तब इंस्टा प्लस सेविंग अकाउंट लिखा हुआ आएगा। अगर आप अभी सैलरी अकाउंट खोलना चाहते हैं तो नीचे I want to open a salary account के पहले वाले बॉक्स में टिक करना है, अन्यथा सबमिट पे टैप करना है। तब दो ऑप्शन आएगा जिसमें कि स्टार्ट ए न्यू एप्लीकेशन पे टैप करना है। अगले पेज में दो कॉलम होंगे, पहले में मोबाइल नंबर और दूसरे में अपना ईमेल आईडी फिल करना है। दूसरा कॉलम आप ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं। सबमिट पे टैप करना है। आपके दिए गए मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, जिसे कि ओटीपी वाले कॉलम में फिल करके सबमिट करना है। तब एप्लीकेशन पासवर्ड क्रिएट करने के लिए दो कॉलम खुलेंगे, जिसमें कि आपको एक कैपिटल लेटर, एक स्मॉल लेटर, एक डिजिट और एक स्पेशल कैरेक्टर को यूज करके एक पासवर्ड फिल करना है। कंफर्मेशन के लिए वही सेम पासवर्ड दूसरे कॉलम में भी फिल करना है। तब सिक्योरिटी क्वेश्चन आएगा, जिसमें कि क्लिक करते ही कुछ सवाल आपके सामने खुल करके आ जाएंगे। उसमें जो भी क्वेश्चन आपके लिए सुटेबल लगे सेलेक्ट करके उसका उत्तर नीचे वाले कॉलम में फिल करना है। एप्लीकेशन पासवर्ड की जरूरत कहाँ होगी ये हम लोग आगे देखेंगे, लेकिन सिक्योरिटी क्वेश्चन जब भी आप पासवर्ड भूल जाएंगे तो फॉरगेट पासवर्ड करने में आपसे ये सवाल पूछा जाएगा और सही उत्तर देने पर ही आप नया पासवर्ड क्रिएट कर पाएंगे। फिर जैसे ही आप नेक्स्ट पे टैप कीजिएगा तो एक पॉपअप खुलेगा, आपको ओके करना है। अगर आप केवल इंडिया में टैक्स पे करते हैं तो इस बॉक्स में टिक करके नेक्स्ट पे टैप करना है। अकाउंट ओपनिंग प्रोसेस शुरू हो जाएगा।
जिसमें कि यहाँ पे इंफॉर्मेशन पढ़ लेना है और नीचे I agree to the above के पहले वाले छोटे बॉक्स में टिक करके नेक्स्ट पे टैप करना है। फिर first option enter Aadhaar detail select करके अपना आधार नंबर फिल करना है और गेट ओटीपी पे टैप करना है। आपके आधार रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, जिसे कि ओटीपी वाले कॉलम में फिल करके सबमिट करना है। तब यहाँ पे आपका डिटेल्स फिल किया हुआ आएगा, आपको नेक्स्ट करना है। यहाँ भी एड्रेस और पिन कोड फिल किया हुआ रहेगा। नीचे आपको स्टेट, डिस्ट्रिक्ट और अपने विलेज या टाउन का नाम फिल करके नेक्स्ट पे टैप करना है। इस कॉलम में अपना पैन कार्ड नंबर फिल करना है। अगले पेज में आपके आधार कार्ड का फोटो दिखाया जाएगा। फिर नेक्स्ट करते ही आपसे आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन पूछा जाएगा, सेलेक्ट कीजिए। फिर मैरिटल स्टेटस पूछा जाएगा, जिसमें कि अगर आपका विवाह हो चुका है तो आपको मैरिड अन्यथा सिंगल सेलेक्ट करना है। तब कुछ कॉलम्स खुलेंगे जिसमें कि आपको कुछ पर्सनल डिटेल्स फिल करना है, जैसे कि प्लेस ऑफ बर्थ यानी कि आपका जन्म कहाँ हुआ था, उस शहर का नाम, आपके पिताजी का title, first name, middle name और लास्ट नेम, आपकी माताजी का title, first name, middle name और लास्ट नेम। अगर आप मैरिड होंगे तो स्पाउस नेम यानी कि अपने पति या पत्नी का नाम फिल करना है। और नीचे I declare my country of birth, citizenship and nationality of India के पहले वाले छोटे बॉक्स में टिक करके नेक्स्ट पे टैप करना है। अगले पेज में अपना एनुअल इनकम फिल करना है और नीचे ऑक्यूपेशन यानी कि आप करते क्या हैं वो सेलेक्ट करना है। अगर आप अदर सेलेक्ट कीजिएगा तो यहाँ पे चार सब कैटेगरीज आ जाएंगे जिसमें कि आपको अपना ऑक्यूपेशन सेलेक्ट करना है। तब रिलीजन पूछा जाएगा, जैसे कि सेलेक्ट करते ही नॉमिनी डिटेल्स फिल करने के लिए कुछ कॉलम्स खुल करके आ जाएगा।
तो ये नॉमिनी क्या होता है?
दोस्तों, आपके अकाउंट में पैसे होते हैं और बाय the way किसी वजह से आपका एक्सीडेंटल डेथ हो जाता है, तो आपके बाद जिस व्यक्ति को आप अपने पैसे निकालने का परमिशन देते हैं उन्हें ही नॉमिनी कहा जाता है। तो उनका डिटेल्स यहाँ पे फिल करना है। पहले कॉलम में नॉमिनी का नाम, दूसरे कॉलम में नॉमिनी और अकाउंट होल्डर का रिलेशन, फिर डेट ऑफ बर्थ, और अगर नॉमिनी का एज 18 प्लस नहीं है तो उनके गार्जियन का नाम और एज फिल करना होगा। फिर नेक्स्ट पे टैप करते ही नॉमिनी का एड्रेस, पिन कोड और स्टेट सेलेक्ट करना है। फिर से नेक्स्ट पे टैप करना है। तब एक कॉलम खुलेगा जिसमें कि आपको अपना होम ब्रांच यानी कि आपके एड्रेस से जो सबसे नजदीकी एसबीआई का ब्रांच है वहां का नाम फिल करना है ताकि आपका अकाउंट उस ब्रांच में खुल सके। फिर कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस खुल करके आएंगे जिसमें कि रीड टर्म्स एंड कंडीशंस पे क्लिक करके कंडीशंस पढ़ लेना है और I have read and agree to the terms and conditions के पहले वाले छोटे बॉक्सेस में टिक करके नेक्स्ट करना है। तब आपके नंबर पे एक ओटीपी भेजा जाएगा, कॉलम में फिल करना है। तब पूछा जाएगा कि आपका जो डेबिट कार्ड है यानी कि ATM कार्ड होगा उस पे आप क्या नाम लिखवाना चाहते हैं। अगर आप डॉक्यूमेंट के अकॉर्डिंग लिखवाना चाहते हैं तो वो तो ऑटोमेटिकली आपके कॉलम में फिल किया हुआ रहेगा, लेकिन अगर आप कुछ और लिखवाना चाहते हैं तो वो नाम इस कॉलम में फिल करके नेक्स्ट करना है। तब आपको यहाँ पे एक टोकन नंबर मिलेगा, आप इसे लिख सकते हैं, याद रख सकते हैं या फिर स्क्रीनशॉट लेकर के रख सकते हैं। फिर नेक्स्ट पे टैप करना है।
तब Video KYC में किन किन चीज़ों की जरूरत होगी उससे रिलेटेड इंस्ट्रक्शंस होंगे। आपको पढ़ करके start slash schedule a video call पे टैप करना है। एक पॉपअप खुलेगा, उसमें भी ओके करना है। तब आपके स्मार्टफोन में जो डिफॉल्ट वेब ब्राउजर होंगे उसमें आप रिडायरेक्ट हो जाएंगे। अगर अभी कोई एग्जीक्यूटिव फ्री होंगे तो आपका Video KYC शुरू हो जाएगा, अन्यथा यहाँ पे शेड्यूल करने के लिए बोला जाएगा। आपको शेड्यूल पे टैप करना है और यहाँ पे जिस डेट और टाइम को आप Video KYC करना चाहते हैं सेलेक्ट करके शेड्यूल पे टैप करना है। आपका वीडियो कॉल शेड्यूल हो जाएगा। अब आपका Video KYC शेड्यूल किए हुए टाइम पे होगा। एक चीज और आपको यहाँ पे जान लेना चाहिए, यहाँ तक अप्लाई करने में अगर एप्लीकेशन में कोई एरर आ जाता है या आपको ही कोई अर्जेंट काम आ जाता है या किसी और वजह से आप अकाउंट ओपनिंग प्रोसेस कंप्लीट नहीं कर पाते हैं, बीच में ही छोड़ देते हैं, फिर जब आप दोबारा सेम प्रोसेस ओपन करने का प्रयास कीजिएगा तो एरर आ सकता है। ऐसे सिचुएशन में आपको करना ये है कि स्टार्टिंग से प्रोसेस सेम रखना है, एप्लीकेशन ओपन करना है, new to SBI, open saving account without branch visit, insta plus saving account आ जाएगा, सबमिट करना है और यहाँ पे आपको स्टार्ट ए न्यू एप्लीकेशन के बजाय रिज्यूम एप्लीकेशन पे टैप करना है। तब दो कॉलम खुलेंगे, पहले में अपना मोबाइल नंबर जो आप अकाउंट ओपनिंग प्रोसेस में फिल किए थे और दूसरे में एप्लीकेशन पासवर्ड, ये भी आप अकाउंट ओपनिंग प्रोसेस में पहले स्टेप में ही क्रिएट करते हैं। दोनों फिल करने के बाद रिज्यूम करना है। तब आप जिस स्टेप पे प्रोसेस छोड़ के गए थे उसी स्टेप पे रिडायरेक्ट हो जाएंगे और फिर आगे का प्रोसेस कंप्लीट करके अकाउंट ओपन कर सकते हैं। यही सेम प्रोसेस आपको भी करना है, लेकिन आपको उस समय करना है जिस समय आप वीडियो कॉल शेड्यूल किए हैं। आप जब नंबर और पासवर्ड फिल करके सबमिट कीजिएगा तो आपको इस पेज पे रिडायरेक्ट किया जाएगा। नेक्स्ट पे टैप करना है, स्टार्ट ए वीडियो कॉल पे टैप करना है, फिर ओके करते ही आप आ जाइएगा अपने वेब ब्राउजर में। वहां आपसे कैमरा और माइक्रोफोन का परमिशन मांगा जाएगा, अलाउ कर देना है। यहाँ पे बताया जाएगा कि अपना पैन कार्ड, एक वाइट पेपर और पेन साथ में रखना है और फिर लिखा हुआ आएगा waiting for the executive to begin the call. यहाँ तो आपको 10 सेकंड बताया जाएगा, लेकिन कभी-कभी आपको यहाँ पे 10 से 15 मिनट तक का भी वेट करना पड़ सकता है। तब आपके सामने वीडियो कॉल स्टार्ट हो जाएगा। वो आपसे आपका नाम पूछेंगे, स्क्रीन पे एक वेरिफिकेशन कोड भी दिखाया जा रहा होगा, वो बताने को बोलेंगे, फिर फादर्स नेम, ऑक्यूपेशन और एनुअल इनकम पूछेंगे। उसके बाद कैमरा बैक करके पैन कार्ड दिखाने को बोलेंगे, एक वाइट पेपर पे सामने सिग्नेचर करने को बोलेंगे और आपका Video KYC कंप्लीट हो जाएगा। लेकिन आप में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिनका Video KYC कंप्लीट नहीं हो पा रहा होगा, तो वैसे लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, मैं आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगा जिससे कि आप अपने अकाउंट का फुल KYC बहुत ही कम समय में कर पाएंगे। तो Video KYC कंप्लीट होने के बाद आपके Video KYC कंप्लीट होने का मैसेज भी आ जाएगा और कुछ ही समय में आपका फुल केवाईसी अप्रूव हो जाएगा। आपका अकाउंट खुल चुका है। कुछ समय में ही account number, IFSC code, branch name यानी कि आपका अकाउंट डिटेल आपके कॉन्टैक्ट डिटेल्स पे आ जाएंगे और फिर आप इस अकाउंट को नॉर्मल अकाउंट की तरह यूज कर सकते हैं। जितना चाहे उतना बैलेंस रख सकते हैं और उसका ट्रांजेक्शन कर सकते हैं। अब बात आती है ATM card, net banking, chequebook, passbook और क्रेडिट कार्ड की। एटीएम कार्ड अकाउंट ओपन होने के बाद लगभग 7 से 10 दिनों के अंदर आपके दिए गए कम्युनिकेशन एड्रेस पे आ जाएगा। इसका ट्रैकिंग मैसेज भी आपको मिलता रहेगा। यहाँ पे लिखा हुआ है कि आपको रुपए का क्लासिक कार्ड मिलेगा, लेकिन आजकल जो भी लोग अकाउंट खोल रहे हैं लगभग को एसबीआई का इंटरनेशनल रुपे कार्ड मिल रहा है। इस कार्ड का इशुएंस फी जीरो है, लेकिन एनुअल फी 125 प्लस जीएसटी यानी कि एक सौ अड़तालीस रुपए लगेंगे। एटीएम कार्ड मिलने के बाद आप अपने अकाउंट को फोन पे, गूगल पे या फिर किसी भी यूपीआई में रजिस्टर करके नॉर्मल अकाउंट की तरह यूज कर सकते हैं। नेट बैंकिंग यूज करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको किसी भी वेब ब्राउजर में SBI net banking search करना है। पहली वेबसाइट ओपन करनी है। इस पेज का डायरेक्ट लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। कंटिन्यू टू लॉगिन पे टैप करना है। यहाँ पे यूजर नेम और पासवर्ड फिल करने को बोला जाएगा। आप जब Video KYC कंप्लीट किए हुए होंगे तो आपको एक मैसेज मिला होगा जिसमें कि यूजर नेम और किट आईडी नंबर होगा। तो ये यूजर नेम और अकाउंट खोलते समय जो एप्लीकेशन पासवर्ड आप क्रिएट किए थे वो पासवर्ड इन कॉलम्स में फिल करना है। फिर नीचे जो टेक्स्ट दिख रहा है वो थर्ड कॉलम में फिल करके लॉगिन पे टैप करना है। तब आपको अपने अकाउंट का न्यू यूजर नेम क्रिएट करने के लिए कॉलम खुलेगा, जिसमें कि आप केवल अल्फाबेट या अल्फाबेट या नंबर को यूज करके नया यूजर नेम अपने हिसाब से बना सकते हैं। फिर ये यूजर नेम अवेलेबल है या नहीं ये चेक करने के लिए चेक यूजर नेम अवेलेबिलिटी पे टैप करना है। अगर अवेलेबल होगा तो अवेलेबल लिखा हुआ आएगा। फिर नीचे I accept terms and condition से पहले वाले कॉलम में टिक करके सबमिट करना है। तब नया पासवर्ड क्रिएट करने के लिए दो कॉलम खुलेंगे। पासवर्ड मिनिमम 8 कैरेक्टर का होना चाहिए, जिसमें कि एक डिजिट, एक कैपिटल लेटर, एक स्मॉल लेटर और एक स्पेशल कैरेक्टर होना चाहिए। दोनों कॉलम में सेम पासवर्ड फिल करके कंफर्म करना है। तब सेट प्रोफाइल पासवर्ड का पेज खुलेगा। प्रोफाइल से रिलेटेड कोई भी काम करने के लिए एसबीआई नेट बैंकिंग में आपको प्रोफाइल पासवर्ड की जरूरत होती है। तो पहले दो कॉलम में आपको प्रोफाइल पासवर्ड क्रिएट कर लेना है और तीसरा हिंट क्वेश्चन में आपको एक क्वेश्चन सेलेक्ट करना है और उसका जवाब चौथे कॉलम में फिल करना है। अगर आप प्रोफाइल पासवर्ड भूल जाते हैं तो रीसेट करते समय आपको यही क्वेश्चन सेलेक्ट करना होगा और यही आंसर जो आप यहाँ पे चौथे कॉलम में फिल किए हैं वो फिल करना होगा, तभी आप नया प्रोफाइल पासवर्ड क्रिएट कर पाएंगे। फिर जन्म स्थान, कंट्री और मोबाइल नंबर फिल करके सबमिट करना है। आपका प्रोफाइल पासवर्ड भी सेट हो जाएगा। अब आप अपने नए यूजर नेम और पासवर्ड को इस्तेमाल करके कहीं से भी नेट बैंकिंग यूज कर सकते हैं या फिर योनो में भी लॉगिन होकर के फोन से मोबाइल बैंकिंग की सारी सर्विसेज यूज कर सकते हैं।
पासबुक और चेकबुक आपको इस अकाउंट में डिफॉल्ट नहीं दिया जाता है। चेकबुक के लिए आपको अप्लाई करना होगा, जो कि आप बैंक से इंटरनेट बैंकिंग में रिक्वेस्ट एंड सर्विसेज में जाकर के या फिर योनो में लॉगिन होकर के अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के बाद लगभग सात से दस दिनों के अंदर चेकबुक आपके कम्युनिकेशन एड्रेस पे आ जाएगा। पासबुक के लिए आपको ब्रांच जाना होगा और वहां जाकर के आपको रिक्वेस्ट करना होगा, तब वो आपको कुछ ही समय में आपके अकाउंट का पासबुक प्रिंट करके दे देंगे। कुछ जगहों पे आपसे एप्लीकेशन भी मांगा जा सकता है। अब बात आती है क्रेडिट कार्ड की। तो आप में से किन किन लोगों को क्रेडिट कार्ड की जरूरत है और किस पर्पस के लिए आप क्रेडिट कार्ड लेना चाहते हैं, कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। वहां आपको बताया जाएगा कि जरूरत के हिसाब से आपको कौन सा क्रेडिट कार्ड लेना चाहिए और वो कार्ड आपको कैसा मिलेगा। साथ ही अगर आपको इन वीडियोस में कुछ कमियां नजर आई हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए ताकि आने वाले वीडियोस में उन कमियों को दूर कर सकें। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद।